हेलो माइडियो स्टुडेंट वेल्कम टू रेडेंट कुछिंग क्लासेज आज हमारा इंटीग्रेशन पर लेक्चर नंबर 5 होने वाला है लास्ट वीडियो लेक्चर डैटमिस लेक्चर नंबर 2 में हम लोगों ने एक्जरसाइस 3.2a कोशन नंबर 2 7 तक कंप्लीट कर लिया आज के क्लास में हम लोग कंटीनू करेंगे कोशन नंबर 8 से ठीक है लास्ट वीडियो लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जब भी इस टाइप की स्टैंडर्ड फॉर्म आएगे a e to the power x plus b upon c e to the power x plus d जो भी बच्चे ये वीडियो को फर्स टाइम देख रहे हैं उनसे रेक्पेस्ट है कि लास्ट वीडियो पहले दे लें क्यमक्या हम लोगों ने लास्ट वीडियो में dice कूर्स किया है इस टाइप के कुशन को सॉल करने के लिए meocy क्हा होती तो स्टाइट करते यो सुलूश्ययंट के साहर की है तो इस टैप की नुACी नूमरीकल को सॉल करने के लिए मेथड होती है अमार पास numerator is equal to a denominator plus b derivative of denominator यह मेथड होती है a e to the power x plus b upon c e to the power x plus d जैसे question को solve करने के लिए so numerator numerator means यहाँ 20 plus 12 e to the power x लिखो यह 12 e to the power x plus 20 लिखो बोट आर सेम थिर बात तो एक है a denominator denominator क्या है 3 e to the power x plus 4 plus b derivative of denominator 3 e to the power x plus 4 ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे a से multiply कर लेते तो a से जब multiply करेंगे तियो हो जाएगा 3 a e to the power x plus 4 a plus और जब आप इसका derivative निकालोगे तो 3 e to the power x का derivative 3 e to the power x और वो b से multiplied होगा तो 3 b e to the power x और 4 का derivative तो 0 हो जाता है then after that आप यहां से e to the power x common निकाल लो e to the power x जब आप common निकालोगे तो यहां remaining रहेगा 3 a और यहां remaining रहे जाएगा 3 b e to the power x plus और constant of 4 a और यह आप compare करोगो 12 e to the power x plus 20 के सब क्योंकि e to the power x का coefficient कितना आ रहे है 3 a plus 3 b और यहां e to the power x का coefficient कितना रहे है 12 तो जब आप उसको 3 से divide कर लो तो आपको a plus b is equal to 4 दे देगा a plus b is equal to 4 वैसे 4 a 4 a 4 a को compare आप किसके साथ करोगे 20 के साथ तो 4 a is equal to 20 so a is equal to हो जाएगा 4 divide कर लो तो 5 तो यहां से आपको a पता चल गए इस a के वैलो को यहां स्टेप 1 में पूट अप कर देना होता है जो फॉर्स स्टेप है यहां पर पूट अप कर दो तो देखो क्या मिलेगा 12 e to the power x plus 20 is equal to a a कितना मिला था 5 तो यहां पर आजाएगा 5 in bracket 3 e to the power x plus 4 ठीक है और फिर प्लस बी बी कितना आया है बी आया है माइनस वन तो यह माइनस डेरिवेट्यू आफ डेरिवेट्यू आफ डेरिवेट्यू आफ 3 e to the power x plus 4 रहे जाएगा ठीक है यह आगे आपका नियूमरेटर 12 e to the power x plus 20 को हमने इस तरीके से एक्स्प्रेस कर ले फिर उसके बाद हम लोग क्या करते है उसके बाद question प्याते है अपने question में question में हम लोग आपका यह जो नियूमरेटर होता है 20 plus 12 e to the power x उसके जागा यह right side put up कर देते है तो 5 3 e to the power x plus 4 minus derivative of bracket 3 e to the power x plus 4 और whole divided by whole divided by whole divided by क्या आएगा 3 e to the power x plus 4 3 e to the power x plus 4 ठीक है जिन बच्चों है last video देखके रखा ना उनको यह समझने में कोई दिक्कत नहीं है कि उनको पता ही है कि हम लोग क्या करते है ठीक है उसके बाद क्या होगा जब यह 3 e to the power x plus 4 इस term के साथ divide होगा तो यह cancel दो बच जाएगा आपका 5 plus और फिर यहाँ आएगा derivative of 3 e to the power x plus 4 और whole divided by 3 e to the power x plus 4 dx ठीक है देन उसके बाद अब आप integration को distribute करते है तो पहले integration distribute होगा 5 को और फिर integration distribute होगा derivative of 3 e to the power x plus 4 divided by 3 e to the power x plus 4 next अब क्या होगा 5 तो constant है 5 constant है integration से बाहर आएगा और बचेगा 1 1 का integration x plus और यहाँ क्या होगा यहाँ देखो अगर आप धान से तो denominator का derivative numerator में present है तो जब भी denominator का derivative numerator में present है तो हम लोग क्या लिखते है log mod denominator that means 3 e to the power x plus 4 plus c यह रहेगा आपको final answer ठीक है तो आपको चीज़े अच्छा से समझ में आगी होगी और अब आपको क्या करना है न सेम जैसे question number 8 है न इसी के जैसे same to same question number 9 भी है तो यह मैं आप लोगों के लिए as a homework छोड़ देता हूं कि आप उसको as a homework treat करो ठीक है same to same इसे की जैसा अगर आपको यह समझ में आगया अच्छे से तो question number 9 भी आप आशने से कर सकते हूं तो question number 9 को मैं skip करके question number 10 पर आता हूं ठीक है अब आते question number 10 पर question number 10 को नहां से देखो अब यह थोड़ा सा अलग question again यह substitution का ही question है आपको ऐसे इटम धूंड़नी है जिसका derivative given question में present हो तो देखो इसको solve करने के लिए हमार पास क्या अप्रोश होना चाहिए किस तरीके से हम इसको solve कर सकते हैं और सबस्क्राइब आपको दिखाई दे रहा होगा कि आपना यह कॉस्स पावर एटेक्स है और इस cortex को आपके लिख लो कॉस्स अपॉन साइन एक्स यह वजाएगा कॉस्स अपॉन साइन एक्स आगे क्या करें यह यहां पर थोड़ी सोचने अली बात हो दें नॉर्मल स्ट जाओगे आप इसको कॉस्स पावर नाइन एक्स अपॉन में साइन एक्स लिख दोगे फिर अब ब्लॉक हो जागोई कि अब आप क्या पूटब करें क्योंकि अगर आप सोचोगे कि अच्छा यहां पर काफी सार बच्चे गलतिया करते कि वह सोचते सर अपन क्यों ना कॉस औरम यहां एक्स सांब करना और, यहां तरीका तो अपने लिए अपने लिए किसी काम में नहीं आएका तो अब क्या करें, तो अब देखों, द्हान से सुनना है, क्या मैं इस cos power 8x को, cos square x का power 4 लिख सकता हूं, लिख सकते हैं, cos power 4x का power, cos square x का whole power 4, into cos 6, और upon में आ जाएगा sin x, मतलब कुछ इस तरीके से arrangement कर रहा हूं, कि जो भी term में put up कर, उसका derivative मुझे question के अंदर दिख जाए, तो देखो, arrangement देख लो ध्यान से, अब यहाँ जो cos square x है, इस cos square x को मैं लिख रहा हूं, 1 minus sin square x, 1 minus sin square x, power में आएगा 4, और into में आ जाएगा cos x, और upon में आ जाएगा sin x dx, t put up कर दो, put sin x is equals to t, sin x के जगा t, sin x के जगा t put up करने, पर sin x का derivative कितना आएगा, cos x dx is equals to dt आ जाएगा, तो देखो, आप इस cos x dx के जगा dt रख सकते हो, sin x के जगा t रख सकते हो, तो यह क्या बन जाएगा, देखो धान से, यह बन जाएगा आपका integration of, 1 minus, अपने sin x के जगा t रखा तो यह आजाएगा t का square, power 4, cos x dx के जगा कितना आजाएगा, cos x dx के जगा dt, और sin x के जगा आजाएगा t, तो उसको यहाँ रख देता हो, t, अब problem आजाती कि अब इसको कैसे solve करे, काफि सारे बच्चों को power 4 का expansion पता नहीं होता है, तो मैं आपको पहले तो formula बता देत power 4 को क्या करो न, a minus b whole square into a minus b whole square करके उसको expand करो, थोड़ा लंबा हो जाएगा, but formula आपका बन जाएगा, तो मैं आपके साथ पहले direct formula discuss कर रहा हूँ, formula होता है, इसका a power 4 minus 4 a cube b plus, फिर उसके बाद आता है, 6 a square b square, फिर minus 4 a b cube, और फिर उसके बाद आता है, plus b power 4, यह होता है formula, किसका, a minus b whole power 4 का, तो formula तो बन गया, formula बन गया, तो formula अप्लाइ कर लेते हैं, तो यहाँ पे a मतलब 1, और b मतलब t square, a मतलब 1, b मतलब t square, तो a power 4 मतलब 1 power 4, यहने की 1, minus, फिर आएगा 4 a cube b, तो 4 a cube मतलब 1 का cube 1, और into में b, b मतलब का t square, plus, फिर आएगा 6, a square, a square मतलब 1 का square 1, और b square मतलब t square का square, तो t का power 4, minus 4 a, a मतलब 1, और b cube मतलब t square का cube, तो यहाँ आएगा t का power 6, plus, फिर आएगा b का power 4, b मतलब क्या, t square का power 4, तो यहाँ जाएगा t power 8, divided by, divided by आजाएगा आपका t, अब आप क्या करूँ, यह t को हर एक term के साथ divide कर लो, तो जब यह t आपका 1 के साथ divide होगा, तो 1 upon t देगा, minus, फिर यही t जब इदर divide होगा, तो 4 t, फिर यही t जब इदर होगा, तो 6 t cube, फिर यही t जब इसके साथ, तो 4 t power 5, plus t power 7, dt, बस इसके बाद तो काफी simple है, आप सब बच्चों को इसका integration आई जाता है, 1 upon t का integration, log, mod t, minus 4 constant बहार, t का integration कितना, t square by 2, plus 6, t power 3 का, यहाएगा, t power 4 by 4, minus 4, t power 5 का, t power 6 by 6, plus, इसका आईगा, t power 8 by 8, plus c, ठीक है, और at the end, अब आप क्या करो, t की value को substitute कर दो, t, t क्या लिया था हम लोगों ने, हम लोगों ने, t लिया था, sin x, तो यहाँ आजाएगा, sin x, minus, यह 2, इस 4 के साथ, divide होके, 2 देगा, और t के जगा, sin रखने पर यह बन जाएगा, sin square x, plus, इन दोनों में 2 से divide होगा, तो यह 3 by 2 आएगा, इस t के जगा क्या रखेंगे, sin x, तो यह हो जाएगा, sin power 4 x, minus, वैसे ही, यह 4 और 6 है, तो इसमें भी यह कितना हैगा, 2 by 3 हो जाएगा, 2 by 3, और इस t के जगा क्या रखेंगे, sin, तो यह कितना हो जाएगा, sin power 6 x, plus, फिर इसे, sin, यह हो जाएगा, sin power 8 x, अपन में 8, plus c, तो यह रहेगा आपका final result, ठी, तो उमीद करता हो, क्यों क्यों आपको समझ में आ गया होगा, और इस टाइप के complicated question को solve करने के लिए, आपको क्या approach लगाना होगा, ठीक है, मेरी बात, अगर आप हर वीडियो को धहन से सुनोगे, तो मैंने एक बात आपको सभी वीडियो को common बताईए, कि integration जैसे chapter पर अगर आपको एक अच्छी पकड बनानी है, एक अच्छा command रखना है उस chapter पर तो आपके बाद सिर्फ एक ही option है, आपको सिर्फ और सिर्फ lot of numerical solve करना होगा, जितने जादा numerical आप solve करोगे, automatically confidence build up होगा, कि हर question को देखने के बाद आपको एक ऐसा अधूरासा नहीं लगेगा, आपको लगेगा, यहर मैं कर सकता हो, थोड़ा सा मुश्किल रहेगा आपको, अगर question वाकरी में मुश्किल है तो, बड़ अगर आपने practice के तो कही ना कही सब आप रास्ता निकाल ही लोगे numerical को solve करने के, इसले कह रहा हूँ कि बार बार एक ही बात कह रहा हूँ कि आप जादर से जाला numerical को solve करो, सिर्फ देख के काम मत करख दो कि हमने देख लिए हमको समझ में आगा बात खतम नहीं देख लो पूरा वीडियो से अच्छा से देख लो तो जो जो question में ने बता उनको सबका फिर से एक बार ट्राय करो और फिर जहा जहा आप लटक रहो उसके लिए एक बार फिर से वीडियो को उस जगह से शुरुआत कर लो ठीक है ना आगे बड़ते question number 11 पर अब question number 11 थोड़ी से आपसे ज्यादा महिनत करवाएगा integration tan power 5x पूछ लिया तो थोड़ी सी history जान लो आप कि अगर मानलो कभी आपको tan square x का integration पूछा जाए tan square x का integration निकालना काफी आसान है आप इसको बस 6 square x minus 1 लिख दो यह formula है कि 1 plus tan square x x square x होता है तो tan square x अगर है तो से x square x minus 1 लिख दो से x square x का integration tan x 1 का x तो आपका tan square x हो जाएगा अगर मानलो कभी tan cube x आ जाए tan cube x तो tan cube x को क्या करो ना आप tan cube x को आप लिखो tan x into में tan square x tan x into में tan square x और यह जो tan square x है यह आपका tan square x है आप इसके जगा क्या रख दो 6 square x minus 1 6 square x minus 1 बस tan x जब आप इससे distribute करोगे तो आएगा कुछ इस तरीके से माइनस tan x ठीक है इसके बाद तो आसान है integration इससे distribute कर दो आप tan x के जगा t put up कर दो उसका derivative present है और फिर यह integration यहाँ पे तो tan x का integration तो पता ही है तो tan square x है तो इस तरीके से tan cube x है तो इस तरीके से tan power 4 होता तो कैसे solve करते है उसके लिए आप थोड़ा सा सोचो थोड़ी और research करो कि square के लिए मैंने बता दिया cube के लिए भी बता दिया tan power 4 अगर आ गया तो उसके लिए क्या करें तो मैं अब आपको solve कर रहा रहो tan power 5 के लिए तो दहां से सुनना कि tan power 5 को solve करने के लिए क्या हमने करना चाहिए अब क्या करो ना आप इस tan power 5 x को लिख लो tan cube x into tan square x tan cube x into tan square x इस तरीके से split up कर लो then after that अब आप क्या करो अब आप एक काम कर लो यह tan cube x से tan square x को आप लिख लो 6 square x minus 1 6 square x minus 1 लिख लो तो जब आप tan cube x को split up करोगे या multiply करोगे तो tan cube x tan square x के साथ multiplied होगा फिर यही tan cube x 1 के साथ multiplied होगा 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 है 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 इंटीग्रेशन आप distribute कर लो पहले इंटीग्रेशन डिस्ट्रूबीट होगा इससे tan cube x into 6 square x dx के साथ minus और फिर यहीं इंटीग्रेशन tan cube x के साथ भी distribute हो जाएगा ठीक है यह तो आसान है आप इसको ना एक काम कर लो फिलाल के लिए i1 कह दो इस इंटीग्रेशन को माइनस और इसको i2 बोल दो तो हम i1 i2 separately solve कर लेते हैं ठीक है तो सब सब का derivative present tan x के जगा हम लोग t रख सकते हैं तो अब मैं यहां पर tan x के जगा पर t put up कर देता हूं तो जैसे मैं tan x के जगा t put up किया तो tan x का derivative कितना होता है 6 square x dx is equal to dt बन जाएगा यह तो i1 tan x के जगा t तो यह बन गए t cube x square x dx के जगा आएगा dt तो t cube का integration कितना होता है t power 4 by 4 ठीक है प्लस c1 लिख देता है क्या करता है c1 लिख देता है और t की value अगर मैं substitute कर लो तो t कितना था tan तो यह बन जाएगा tan power 4 x upon 4 plus c1 यह बिलके आपको i1 यह क्या आगया i1 ठीक है उसके बाद i2 तो i2 मतलब क्या है i2 का मतलब integration of tan cube x और अभी मैंने आपको बताया था tan cube x का integration कैसे solve करते हैं ठीक है ना tan cube x का integration किस तरीके से solve करना होता है सो tan cube x का integration solve करने के लिए हम लोग क्या अप्रोच करते हैं कि हम लोग इस tan cube x को लिख लेते कुछ इस तरीके से tan x into tan square x और उस tan square x के जगा रख दिया हमने माइनस x square x माइनस 1 और फिर integration distribute कर दिया तो यह आजाएगा tan x into x square x माइनस और tan x अब आप चाहो तो directly भी कर सकते हो या चाहो तो फिर से substitution से भी कर सकते हो जैसे अगेन फिर से आप tan x के जगा t रखोगे तो उसका derivative कितना हैगा आस x square x तो tan x का derivative present है यानि जब आप integration के अंदर देखोगे तो आपको t दिखाए देगा व्यूंकि tan x के जगा आप t रखोगे और उसका integration प्रेजेंट है तो से x square x dx के जगा कितना हैगा d t आ जाएगा माइनस और यह tan x का integration तो पता ही है या रहने दो वह भी चलेगा tan x का integration ऐसे integration इसको distribute हो गया और यही integration इधर भी distribute हो गया तो t का integration कितना होता है t का होता है t square by 2 minus और यह tan x का कितना होता है log mod sec x plus c और फिर आप t की value रख दो t क्या रखा था अपनने t रखा था tan x तो यह हो जाएगा tan square x divided by 2 minus log mod sec x plus c यह आपका i2 आगया ठीक है हमें i2 मिल गया हमें i1 मिल गया अब इस i1 i2 का हम लोग यहां रख देंगे तो अपना final answer आ जाएगा चलो देखते i is equal to i1 i1 यह था tan power 4 x by 4 plus c1 minus i2 यह i2 यह है complete तो यह minus जो है ना आपका ही जो minus है यह multiplied हो जाएगा किसके साथ इस term के साथ समझें यह कितना आएगा minus tan square x by 2 और यही minus जब इधर multiplied होगा तो plus log mod sec x plus c इसको 2 नाम देते तो c2 यह हो जाएगा c2 अब फाइनली हम लोग इसको एक प्रॉपर वे में लिख लाते हैं वो प्रॉपर वे क्या है कि i is equal to देखो पहले tan power 4 x upon 4 उसके बाद यह minus tan square x upon 2 plus log mod यह sec x plus और यह देखलो यह c1 और c2 दो अलग-अलग constant है तो है तो constant ही ना तो आप यह c1 plus c2 के जगा आप सिरिफ c लिख दो तो भी काम हो जाएगा यह भी चलेगा तो इस तरीके से आपका अप्रोस होना सी तरीके से आपको थोड़ी महनत करना पड़ेगा अगर माना लो कभी अपने पो टैन पावर 7 भी निकालने की ज़र्द गिरी तो भी आपको निकालते आना चाहिए थोड़ी और चीजे एक्सपांड होगी लेकिन आप solve कर सकते हो ठीक है आगे बढ़ते है question number 12 पर question number 12 क्या दिया है कि आपको integration find out करना cos power 7x का तो अब आप दीरे दीरे चीज़े तो सेखी रहा हो अब आप समझ भी गया होगे कि cos power 7x का integration निकालने के लिए हमने इसको cos power 6x into cos x लिखना चाहिए उसके बाद इस cos power 6x को हम लोग cos square x का whole cube लिखते हैं into cos x और फिर इसके बाद फिर इसके बाद आप इस cos square x को ना 1 minus sin square x लिख सकते हो whole cube आएगा और into में आ जाए का cos x dx अब आप बहुत आसन इसे देख पारे हो कि sin x का derivative present है तो अब आप क्या कर लो, put कर लो क्या put up कर लो, sin x के जगा t sin x के जगा t तो sin x का derivative कितना आएगा cos x dx is equal to dt sin x के जगा t, तो sin x का derivative cos x dx is equal to dt तो I think अब आप समझ ही गए होगे कि अगले step में क्या होगा, यह 1 minus यह बन जाएगा t square का cube और cos x dx के जगा जाएगा dt यहाँ पर formula यूज कर लो a minus b का whole cube a minus b का whole cube तो I hope कि सब बच्चों को आई जाता होगा क्या होता है a minus b का whole cube a minus b का whole cube a cube मतलब 1 का cube, minus 3 a square b, 3 a square into b plus 3 a b square, 3 a b square, यहनि कि 3 t to the power 4 plus b cube, तो t square का cube, यहनि कि t power 6 dt ठीक है, जलो देखे, इसका integration देखे, 1 का integration with respect to t, t आएगा, यह कितना आएगा, 3 t cube by 3 आएगा, minus plus, इसका कितना आएगा, t power 5 by 5 आएगा, plus, ओ सॉर्य, यहाँ पर minus आएगा, minus, और यह कितना हो जाएगा, t power 7 by 7 plus c और अब आप क्या कर लो, t की value, को रिये substitute कर लो, t याने क्यों, t याने sin x, t का मतलब sin x, minus, यह 3 3 cancel, तो यह बन जाएगा, sin, cube x, plus, 3 by 5, यह बन जाएगा, sin, तो यह हो जाएगा, sin, power 5 x, minus, यह हो जाएगा, t, तो यह हो जाएगा, sin, power 7 x, x by 7 plus c, यह आजाएगा, आपको final result, तो काफी simple ही था, बहुत आसानी से solve भी आप कर सकते हो, ओके, ठीक है, आगे बढ़ते, question number 13 पर, question number 13 में क्या बोला गया, कि आपको integration find out करना है, tan 3 x into tan x into tan x, अब यहाँ पर 3 tan की term है, जो product में आई है, तो अब यह कहा से create होगा, यह formula कैसे create होगा, उसके लिए आप द्धान से देखो, अगर आप tan 3 x को, इस तरीके से लिखते हों कि tan 2 x plus x, तो चलेगा, tan 3 x को हम लोग tan 2 x plus x लिख सकते हैं, और यहाँ पर आप formula यूज़ करेंगे हम tan a plus b, I hope कि आप सब बच्चों को tan a plus b का formula पता होगा, tan a plus b होता है, tan a, that means tan 2 x plus tan b, मतलब tan x, divided by 1 minus tan a, मतलब tan 2 x, into tan b, मतलब tan x, तो यह आजाएगा, आपका tan 3 x, अब आप क्या कर लो, cross multiply करों, तो जब आप cross multiply करोगे, तो इसके divide में कुछने होतलब 1 है, जब आप cross multiply करोगे, तो tan x into 1, sorry, tan 3 x into 1, यह हो जाएगा, tan 3 x minus, फिर यही tan 3 x, इधर जब multiplied होगा, तो क्या देगा, tan 3 x into tan 2 x into tan x, ठीके, is equals to, और जब आप यह 1 को इससे multiply करोगे, यह जैसे के वैसे ही मिल जाएगा, tan 2 x plus tan x, बड़ आप क्या चाहते हो, आप चाहते हो, कि आपके पास tan 3 x, tan 2 x, tan x रहे हैं, तो यह minus solid term को equals to, कि इस साइट लेके आते हैं, और इन दोनों को इधर लेके आ जाते हैं, तो क्या होगा, tan 3 x, tan 3 x, जब आप इस tan 2 x को इधर लाओगे, तो minus tan 2 x, और जब आप इस plus tan x को इधर लाओगे, तो यह भी minus tan x हो जाएगा, is equals to, is equals to, यहाँ पर, minus solid term, is common equals to कि इस साइट शिप्ट करेंगे, तो यह प्लस हो जाएगा, यानि कि tan 3 x into tan 2 x into tan x हो जाएगा, so it means कि आपके पास जो question दिया था, integration, tan 3 x, tan 2 x, tan x, tan 3 x, tan 2 x, tan x, उसके जगा भी यह साइट रख सकते हो, tan 3 x, minus tan 2 x, minus tan x, ओके, अब आपको बस tan का formula पता होना चेंगे, मैं यहाँ लिख देता हो कि tan f of x का integration क्या होता है, tan f of x का integration, यह होता है, log mod sec f of x, log mod sec f of x, और divide में आता है, derivative of f of x, derivative of f of x, किसका, tan f of x का, log mod sec f of x, और नीचे में derivative of f of x, तो अगर मैं जब इसका integration निकालोगो, कि इसका tan 3 x का, तो यहाँ भी formula यूज होगा, tan f of x, tan f of x कितना, log mod sec f of x, f of x means 3 x, और divide में आएगा 3 x का derivative, which is 3, 3 x का derivative 3, minus, similarly tan 2 x का, क्या होगा, log mod sec 2 x, और divide में आएगा, 2 x का derivative 2, minus, और tan x का, log mod sec x, plus c, तो इस तरीके से आपको इसको solve करना था, ठीक है, तो यह काफी simple example था, बस आपको tan 3 x, tan 2 x, tan x का conversion पता होना चाहिए, तो tan 3 x, tan 2 x, tan x का conversion होता है, tan 3 x, minus tan 2 x, minus tan x, ओके, ठीक है, आगर बट्टे question number 14, question number 14 भी आगें बहुत ही बढ़िया question, आपको बस सोचना है, कि क्या करें, क्या adjustment क्या करें, बस यही सोचो, यही सवाल, बार-बार खुछ से पूछाओ, कि क्या ऐसी adjustment करें, कि ऐसी term बन जाए, जिसका derivative present हो, अगर आप इसको ध्यान से observe करोगे, तो आप ना, यह sin power 5 x को, sin power 4 x, इन्टू यह cos power 8 x और 1 sin x को इधर लगा दो, तो sin power 5 x में से हमने sin x इधर यूज कर लिया, अब यह जो sin power 4 x है, इसको आप क्या लिखो sin square का square, क्या sin square का square, और वो जो sin square हैगा, उसके जगव, 1 minus cos square x, 1 minus cos square x, ठीक है, और इन्टू में cos power 8 x into sin x, उम्मिद करता हो, आप समझी क्या हो गए, तो हमने इस तरी की क्या arrangement क्यों किये, प्योंकि अब मैं यहाँ cos x के जगवा t रख देता हो, उसका derivative sin x dx present है, so put, put cos x is equal to t, so cos x के जगवा t, तो cos x का derivative कितना होता है, minus sin x dx is equal to dt, तो कोई बात नहीं, minus sin x dx है, तो sin x dx is equal to कितना आजाएगा, minus dt आजाएगा, minus dt, अब put up करने के बाद देखो, क्या मिलेगा आपको, so integration of 1 minus, इस cos x के जगवा t, यह बन जाएगा t square का whole square, इस cos x के जगवा t, यह बन जाएगा t to the power 8, और sin x dx के जगवा minus dt, sin x dx के जगवा minus dt, इस minus को आप integration से बाहर निकाल लो, minus integration से बाहर आएगा, और जब आप इस 1 minus t square whole square करोगे, a minus b whole square, कितना हैगा, 1 minus 2t square plus t power 4 आजाएगा, t power 4 और into में t power 8 dt, t power 8 dt, और then after आप यह t power 8 को multiply करो, इसके बाद तो I think आप सबको पता ही क्या होता है करके, बहुत आसान होता है इसके बाद तो, यह हो जाएगा, t power 8 minus 2, t power 10 plus t power 12, इसके बाद बतानी की ज़रूत नहीं है, अगर आप यहाँ तक पहुच गए हो, that means आपने इसके पहले के सारे वीडियो और देखके रखें, तो इसके बाद तो आप सबको बता है, important part ही यह, कि इससे ही ज़र आप adjustment करते हो, ठीक नहीं, यह जो changes करते हो, यह सबसे important, इसके लिए थोड़ी आपको मेनत करनी होती है, अब क्या t power 8 का integration कितना होगा, t power 8 का integration, t power 9 by 9 minus 2, t power 11 by 11 plus t power 13 by 13 plus c, प्लस से, ठीक है, और अब आप यह minus से multiply कर लो, यह minus से रहने दो, t की value रहने कर लो, t कितना है, cos, तो यहाँ रखेंगे cos, तो यहाँ रखेंगे cos, तो यह बज़ेगा, cos power 9x upon me 9 minus 2, यहाँ पे भी cos रखा तो यह बंज़ेगा, cos power 11x upon me 11, प्लस यहाँ पे भी cos, तो cos power 13x upon me 13, प्लस c, तो यह बन जाएगा अपना final answer, ठीक है न, तो I hope कि आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ रहा है, अगर वीडियो समझ में आ रहा है, और आपको जिस तरीके से मैं explain करो, यह चीज़ है, क्लियर हो रही है, तो वीडियो को लाइक करना भूलो मत, वीडियो को लाइक करो, जादा से जादा वीडियो को फैलाओ, ताकि जो class 12 की preparation कर रहे है, उनको उन तक यह वीडियो पहुच पाए, और उनकी थोड़ी बहुत हो पाए, ओके, आगे बढ़ते हैं, लेकिन जिन बच्चों को formula अच्छ से पता है न, तो शायद उनको click भी कर जाएगा, कि यार हमने न यहाँ पर, हमने न यहाँ इस sin 2x का formula यूज़ कर लेना चाहिए, sin 2x का formula था 2 sin x into cos x, तो मैं उसको ऐसे लिख ला थो, cos x into sin x, कोई फरक गिरेगा तो नहीं, I don't think so कि आपक put up करना चाहिए, ऐसे कौन सी time में जिसका derivative present है, अगर आपका derivative part बहुत बढ़िया है न, बहुत practice आपने की है न, तो आपको पता है कहीं न, कहीं कि cos square x के derivative में, cos square x के derivative में, 2 cos x sin x indirect way में मिल जाएगा, आपको, cos square x के derivative में, 2 cos x sin x मिल जाएगा, ठीक है, चलो देखो, कैसे, so put कर लो, आप cos square x के जगा t, अब आप सबको पता है, cos square x लिखो, या cos x का whole square लिखो, बात तो एक ही है, अब इसको differentiate करो, तो cos x whole square का derivative, cos x whole square का derivative कितना हैगा, 2 cos x, और side में हैगा, cos x का derivative, which is minus sin x, dx is equal to dt, तो यह बन जाएगा, minus 2 cos x sin x dx is equal to dt, तो that means 2 cos x sin x dx कितना आजाएगा, minus dt आजाएगा, तो बस अब आप 2 cos x sin x dx के जगा, minus dt रख दो, तो काम तो I think यही पर अब खतम हो चुका है, 3 power में, यह बन जाएगा, cos square x के जगा हमने t रखा है, तो 3 power में t, 2 cos x sin x dx के जगा कितना आजाएगा, minus dt, minus dt, minus को आ बाहर लेलो, यह जो minus है, इसको बाहर लेलो, और यहाँ बज़ जाएगा, 3 to the power t dt, I hope कि सब बच्चों को a to the power x का integration पता होगा, a to the power x का integration क्या होता है, a to the power x upon में log a, plus c, यह formula होता है, तो फिर 3 to the power t का क्या होगा, तो यह हो जाएगा, 3 to the power t upon में log 3, plus c, और अब आप क्या कर लो, t की value को substitute कर लो, t कितना, t कितना, t कितना, cos square x, यह हो जाएगा, 3 cos square x, upon में आएगा, log 3, plus में आजाएगा, c, यह आएगा, आपका final design, तो काफी simple था, बस आपको यह, यह देखने के बाद, अच्छे, यह मैं चाहता था, तो मैं sin 2x ही रहने देता था, लेकिन बहुत से बच्चों को यह click नहीं होता, कि cos square x का derivative में, minus sin 2x होता है, लेकिन काफी सारे बच्चों को यह click हो जाता है, कि हाँ, cos square x का derivative में, 2 cos x sin x तो यह रही है, okay, आगे पड़ते question number 16 में, question number 16 को भी ध्यांसे देखो, यह भी बहुत important question, actually, यह जो new syllabus है, यह आपका 20 image, जो new syllabus है, 2020 में, इसमें जो questions इस बार दाले न, वो as compared to previous old syllabus के comparison में, बहुत ही बढ़िया question दाले, मतलब, ऐसे question frame किये गए, जहाँ पे बच्चे को जादा याद ना करना पड़ी, यह जादा ratification ना करना पड़ी, तो जादा-जादा उन्होंने सोचना चाहिए question को लेके, इस टाइप के question इस बार frame किये, last time में क्या होता था, last syllabus जो था, उसमें जादा करके question ऐसे थे, जिसमें ratification था, कि यह एक question है, इसकी यह method है, बस उसको follow करते जाओ, ठीक है, तो personally मुझे तो new syllabus को question बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं, क्योंकि इसमें सोचने वाली चीसे बहुत जादा होती है, ठीक है, इस question को कैसा solve करें, अब देखो, आपको ना हर question को बारी किसे देखना है, पिसफुली समझना है, और बार बार देखते हो कि यह कुछ pattern है के इसमें, हाँ बिल्कुल pattern है, देखो, यहाँ पर 6x है, यहाँ 10x और यहाँ पर 4x है, तो combination देखो, कुछ ऐसा बन जाएगा यहाँ, कि 6x को आप 10x-4x लिख सकते हो, 6x को क्या लिख सकते हो, 10x-4x, तो इस ही रहने हैं, sin 10x into sin 4x, then उसके बाद क्या, जहाँ पर अब आप लगा लो, sin a-b का formula, sin a-b, तो sin a-b क्या होता है, sin a-b, sin a, मतलब sin 10x, sin a cos b, cos b का मतलब cos 4x, minus cos a, cos a का मतलब cos 10x into sin b, याने की sin 4x, divided by sin 10x into sin 4x, समझा, I hope की समझ में आ गया होगा, क्योंकि हमने ज़्यादा कुछ पर इसमें किया हैंने, 6x को 10x-4x लिखाएं, और sin a-b का formula, अब इससे फाइदा क्या होगा, कि जब आप यह sin 10x, sin 4x को, sin 10x, sin 4x को इसके साथ divide करोगे, तो sin 10x, sin 10x cancel, cos 4x divided by sin 4x कितना होगा, cos 4x divided by sin 4x, यह हो जाएगा, cos 4x, minus, और वैसे sin 10x, sin 4x, जब इधर divide होगा, तो sin 4x, sin 4x cancel, यहाँ बच जाएगा, cos 10x upon sin 10x, that means, cot 10x dx, ठीक है, बस अब आप यह integration को distribute कर दो, so integration of हो जाएगा, cot 4x dx, minus, और यहाँ पर भी integration हो जाएगा, cot 10x dx, ठीक है, so cot 4x का integration, cot 4x का integration, तो formula को से युज़ होगा, cot f of x, cot f of x का integration, I hope कि सबको पता होगा, log mod sin f of x, cot f of x का log mod sin f of x, f of x का मतलब 4x, और divide में आएगा, 4x का derivative 4, 4x का derivative 4, minus, minus, cot 10x का क्या होगा, cot 10x का, यहाँ पर लगाते है, cot f of x, cot 10x का क्या होगा, यह भी log, mod sin 10x, sin 10x, और divide में आजाएगा, 10, divide में आजाएगा, 10, ठीक है, तो plus C लिख लेना, यह रहेगा, आपको final result, ठीक है, तो आपको ऐसा लग रहा होगा, कि शुरुवात करना ही थोड़ा सा मुश्किल पार्ट है, एक बार आपको click कर गया ना, कि कैसे solve करना है, क्या शुरुवात होनी चाहिए, उसके बार तो question बहुत ही जल्दी, और बहुत आसानी से solve हो जाते है, उसके बार तो क्या basic calculation रहता है, इंटीग्रेशन होता है, बड़ जो first step होते हैं, question को देख्यों first step हम लोग रखते हैं, जो first stage हमने करनी चाहिए, वो सबसे important होती है, तो बस और आपको बतो बस यही एक first step समझने के लिए आपको पूरी practice करना होता है, a lot of numerical solve करना होता है, जितने ज़्यादा आप numerical solve करोगे, उतनी चीज़े आपको clear होते जाएगी, उतना ही आपका vision clear होगा, आपको question देखने के बाद click होते जाएगा कि हाँ हमने इस question में यह करना चाहिए, यह करना चाहिए, ओके हैं, so, अगर आप question number 17 को देखोगे, तो फिलाल के लिए मैं इस question number 17 को skip कर रहा हूँ, क्योंकि question number 17 में जो concept हमें use करना है, वो आने वाले chapter से, या sorry, वो आने वाले topic में है, तो actually यह question भी गलती से उन्होंने इस exercise में fit कर दिया है, actually इसमें जो भी formula यूज़ करने वाले, जो भी technique हम लोग यूज़ करने वाले, वो upcoming topics में हमें देखनी है, so, फिलाल के लिए मैं इस question number 17 को नहीं कराने वाला हूँ, but मैं आपको याद दिलाओगा, कि हाँ देखो हमने, इस इस वीडियो में यह question को skip किया था, क्योंकि इसका use हमें अगले topic में करना है, यह बोलके, तो जब हम लोग उस topic को कर लेगे, तब मैं यह question आपके साथ फिर से एक बार discuss करूगा, ठीक है, इसके साथ आपके exercise 3.2 ए question number 2 भी complete हो चुका है, उमिद करता हूँ कि आपको integration की पूरी जो series है वो अच्छे से समझ में आ रही होगे, उमिद करता हूँ कि यह video आपके help कर रहे हैं आपके syllabus को समझने के लिए, आपके class 12 की preparation के लिए और अगर आपको यह चीज़े समझ में आ रही हैं आप इस video series से satisfied हो तो आपसे request है कि video को like करो और अगर चैनल subscribe नहीं किया तो उसको subscribe भी कर लो और जो आपके friends है जो इस बार 11 12 में हैं उनको यह videos forward करो ताकि उनकी जो exam की तयारी है यह videos उन exam की तयारी म आपके ठीक है तो आज हम लोग यही पर स्टॉफ होते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए topic के साथ continue करेंगे